सो गाइस, अब देखते हैं हम किसी भी वीडियो, ऑडियो या इमेज फाइल को कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो गाइस, इसको इंपोर्ट करने के लिए हम यहाँ पर डबल क्लिक कर सकते हैं और जिस भी फाइल को इंपोर्ट करना है हमको उसको ऐसे करके सेलेक्ट कर सकते हैं। मल्टीपल फाइल सेलेक्ट करने के लिए हम कंट्रोल का यूज़ कर सकते हैं, कंट्रोल और जिस भी फाइल पे क्लिक करेंगे ऐसे करके और ओपन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर वो फाइल ओपन हो जाएगी। और एक और तरीका है, जिस भी फोल्डर के अंदर हमारी files हैं वहाँ पर जाएंगे हम, ऐसे करके उसको सेलेक्ट करेंगे और ऐसे ड्रैग करेंगे और ऑल्ट टैब मारेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर ऐसे करके ड्रॉप कर देंगे तो भी ये फाइल इंपोर्ट हो जाएगी, चाहे कोई वो इमेज फाइल हो, चाहे ऑडियो फाइल हो या वीडियो फाइल हो। तो ऐसे करके हम ड्रैग करके किसी भी वीडियो को टाइमलाइन पे ऐड करते हैं और यहाँ से हम जूम कर सकते हैं टाइमलाइन को और यहाँ से कम जूम करना है हमको तो जूम आउट कर सकते हैं यहाँ से। और जहाँ से भी हमको यहाँ से देखिए वीडियो को प्ले कर सकते हैं हम। किसी वीडियो को Split करने के लिए जहाँ से भी हमको Split करनी है वहाँ पर कर्सर ऐसे लेके जाएंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे Split पे। ये देखिए वीडियो Split हो चुकी है दो पार्ट के अंदर। और ऐसे करके और भी जगह Split करना है तो हमको ऐसे करके Split कर सकते हैं और इस पार्ट को डिलीट कर सकते हैं हम। ऐसे क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक कर देंगे तो ये पार्ट डिलीट हो जाएगा।